हेलो माय डियर फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने हम लोगों ने जाना था कि ये इसको इंस्टॉल किस तरह से किया जाता है xampp एंड इसका मैं सेकंड पार्ट है xampp का जो सर्वर है अभी हम लोगों को local host पे देखना है, तो ये किस तरह से दिखेगा क्योंकि हम लोग वर्डप्रेस उसी पे बनाने वाले हैं। देखो local host slash P H P my admin, local host slash P H P my admin. देखो आपका जो भी local host होगा आपको यहाँ पे दिख जाएगा। देखो सबसे पहला क्लिक एंड यहाँ पे हम लोगों को एक डेटाबेस क्रिएट करना है, जो भी आपका डेटाबेस होगा। यहाँ से अपना नाम कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि digital duniya लिख दिया एंड इसको हम क्रिएट कर दे रहे हैं। एंड ये देखो यहाँ पे मेरा ऑलरेडी सूरज ब्लॉग से है, तो हम लोगों ने digital duniya नाम लिखा था एंड इसको अभी छोड़ देते हैं क्योंकि हमारा जो वाला xampp का सर्वर है अब यहाँ पे माई अपाची एंड माई एसक्यूएल ये दोनों डाउनलोड सर्वर अभी रन रनिंग पे है। आपको एडमिन देखना है तो आप एडमिन पैनल देख सकते हैं। हाँ आया। एंड देखो अभी हम लोगों ने ये सब तो कर लिया है, अब वर्डप्रेस कहाँ पे इंस्टॉल करना है तो आइए चलिए देखते हैं। यहाँ पे दिस पीसी पे चले गए। अब आपने जो भी फोल्डर वर्डप्रेस से डाउनलोड किया था, जो वर्डप्रेस का था, किधर गया, xampp के लिए था और वर्डप्रेस यहाँ पे, इसको हम लोग राइट क्लिक करके इसको कॉपी कर लिए। अब जो हमारा फाइल्स है, मतलब ये कहाँ पे हमें जो हम लोगों ने ये WordPress and P H P my S Q L बनाया था, तो अभी xampp के अंदर गए, xampp के अंदर P H P my S Q L सब चीज़ यहाँ पे मिलेगा। एंड आप यहाँ से भी इसको कंट्रोल कर सकते हैं, इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं कि जो भी आपने जो भी आपका फोल्डर है वो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। एंड आपको यहाँ पे एच टी डॉक्स का नाम फोल्डर मिलेगा, एच टी डॉक्स के अंदर यहाँ पे डैशबोर्ड मिलेगा। एंड आपको यहाँ पे वर्डप्रेस का वर्जन दिख रहा है, मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ। देखो हम लोगों को पेश कर दिया। अब इसको हम अनजिप फाइल करना है, एक्सट्रैक्ट फाइल्स। एंड यहाँ पे जो भी एक्सट्रैक्ट फाइल्स होगा आप यहाँ यहीं पे इसको एक्सट्रैक्ट कर देना है, क्योंकि आपका जो भी वर्डप्रेस का नाम होगा आप यहीं पे इसको बनाने के लिए हम लोग इसको यूज़ करेंगे। क्या समझ में आ रहा है आपको?
एंड इसी के साथ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करते रहना दोस्तों, क्योंकि आने वाले नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग और भी इसको मज़ेदार से सीखने वाले हैं। एंड वीडियो कैसा लगा जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना। एंड कोई भी रिलेटेड क्वेरी हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। एंड अभी देखो हम लोगों ने क्या किया था कि जो भी का वर्डप्रेस है अभी xampp के अंदर गए एंड एच टी डॉक्स के अंदर सू, सूरज ब्लॉग पहले से था एंड इसको हम वर्डप्रेस का नाम दे दिए थे। अब जो भी हमारा वर्डप्रेस का नाम था हम लोगों ने रखा था digital duniya, एंड इसको हम वर्डप्रेस के अंदर सेव करेंगे। ओके, अब आपको समझ में आ रहा है क्या कुछ? देखो जैसे कि हम लोगों ने डैशबोर्ड बनाया था यहाँ पे digital duniya वाला। ओके, तो अभी हम इसी को अभी वर्डप्रेस भी इंस्टॉल करेंगे। किस तरह से इंस्टॉल किया जाता है देखो हम लोगों ने क्या किया, सबसे पहले इसको ऑन किया था एंड इसी को ऑन करने के बाद हम लोग local host पे गए। यहाँ पे क्रिएट क्रिएट डेटाबेस स्ट्रक्चर पे न्यू पे क्रिएट डेटाबेस किया, यहाँ से डेटाबेस का नाम लिया एंड यहाँ से हम लोगों ने डेटाबेस क्रिएट किया। ओके, अब यहाँ पे हम लोग जो भी हमारा डी का फोल्डर है, जो भी जहाँ पे हम लोग xampp के अंदर गए वहाँ से हम लोग एच टी डॉक्स आप यहाँ पे लिख सकते हैं। देखो अगर आपको कुछ कोई चीज़ नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ से लिखो एच टी, आपको यहाँ पे पहला वाला एच टी डॉक्स का फोल्डर मिल जाएगा। आप यहाँ से वर्डप्रेस को जो है इसको यहाँ पे पेस्ट कर देना एंड इसी को हम लोग यहाँ पे जो इसका फोल्ड फाइल के अंदर जो फोल्डर है उसको हम लोग कॉपी कर सकते हैं। या तो देखो इसको हम कॉपी कॉपी करके पेस्ट करना है बस। ओके, समझ में आ गया। एंड यहाँ से हम लोग अभी इसको यूज़ करने वाले हैं। यहाँ पे local host स्लैश अभी जो हमारा यूआरएल था, मतलब हम लोगों ने digital duniya बनाया था, जो भी आपने नाम बनाया था digital duniya, इसको स्लैश कर देना। देखो यहाँ पे ये क्या है, इंडेक्स ऑफ digital duniya, एंड ये वर्डप्रेस के अंदर पूछ रहा है क्योंकि हम लोगों ने वर्डप्रेस, अब यहाँ पे स्लैश वर्डप्रेस भी लिख दिया। देखो तभी ये वाला आ रहा है। देखो हम लोगों ने क्या लिखा, local host slash digital duniya slash WordPress, and ये हमारा जो एडमिन है इसको हम सेटअप कॉन्फ़िगरेशन करने वाले हैं। यहाँ से इंग्लिश सेलेक्ट कर लेना। जस्ट हम लोग जो डोमेन नेम एंड परचेज करते हैं वहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन मिलता है, हमें यहाँ पे डेटाबेस का ऑप्शन मिलता है।
एंड यहाँ पे आपका जो भी डेटाबेस का नाम था, जैसे कि मेरा नाम digital duniya रखा था हम लोगों ने। एंड जो भी आपका यूज़र नेम है, यहाँ तो हम लोगों को रूट रखना पड़ेगा यूज़र नेम। एंड पासवर्ड जो है वहाँ पे हम लोग कुछ नहीं रख सकते हैं। एंड local host के अंदर डेटाबेस local host ही रहेगा। एंड प्री टेबल प्रीफिक्स के अंदर हम लोग कुछ भी रख सकते हैं, जैसे कि मान के चलो कि मेरा नाम सूरज है, तो मैं सूरज या तो रूट या तो ब्लॉग अपना अंडरस्कोर दे देना। इसको हम लोग सबमिट करेंगे। Can not select database, try again. देखो यहाँ पे अपना जो डेटाबेस लिखा था, हम्म, देखो यहाँ पे ये digital duniya वाला दिख रहा है आपको। एंड ये नाम सही होना चाहिए तभी ये वर्क करेगा। ओके, digital duniya, ओके गाइस, एंड इसको मैंने सबमिट कर दिया। रन द इंस्टॉलेशन। अभी हम लोगों को वर्डप्रेस जो है वो इंस्टॉल हो चुका है। एंड जो भी हमारा साइट का टाइटल होगा, जैसे कि digital duniya से, एंड यूज़र नेम आप अपना नाम या तो कुछ भी लिख सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। एंड पासवर्ड जो है हम लोग इसको यूज़ भी कर सकते हैं। जैसे कि हम लोगों ने पासवर्ड भी सेट करके रखा। आपने पासवर्ड भी रख दिया आपका यूज़र नेम, क्योंकि जब भी आप वर्डप्रेस पे लॉगिन करेंगे तो आपको यही पासवर्ड मांगेगा। And you will need to password to login, please store secure your locations. जो भी आप सिक्योर करना चाहते हैं तो इसको लोकेशन को आप double check your email address after continuing before. And हम लोगों को जो मेरा ईमेल आईडी है वो मैं दे देता हूँ। एंड इंस्टॉल वर्डप्रेस, जो भी आपने वर्डप्रेस बनाया है अब ये इंस्टॉल वर्डप्रेस हो चुका है। अगर किसी को मेरे साथ वर्डप्रेस के बारे में और भी नॉलेज और भी जानकारी चाहिए तो वीडियो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दूंगा, आप वहां से अपना नाम, नंबर, ईमेल आईडी दे देना। मैं आपको अपने जो वर्डप्रेस का साइट है मैं आपको बिल्कुल ही फ्री में दे दूंगा। एंड यहाँ पे दिख रहा है सूरज, मतलब जो हम लोगों ने यूज़र नेम लिखा था। Success, your WordPress has been install, thank you and enjoy. अब हम लोग लॉगिन करेंगे। जो भी हमारा यूज़र नेम एंड पासवर्ड था वो ऑलरेडी ले चुका है यहाँ से, एंड इसको हम लोग ओके कर देंगे। एंड यहाँ पे हम लोग रिमेंबर एंड लॉगिन।
वेलकम गाइस, अब देखो हमारा जो वर्डप्रेस है वो हो चुका है। एंड यही चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ कि यहाँ पे जो हम लोग यूज़ करेंगे, जैसे कि हम लोग जो वर्डप्रेस पे डिज़ाइन जो और कस्टमाइजेशंस, टिप्स एंड ट्रिक्स जो हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे कि एलिमेंटर के लिए हम लोग प्लगइन यूज़ करते हैं सब चीज़ के लिए, तो मैं यहाँ पे आपको हर चीज़ का सॉल्यूशन बताऊंगा। एंड यहाँ पे बिल्कुल स्क्रैच से दिखाऊंगा कि ये वर्डप्रेस किस तरह से काम करता है। अभी जो हमारा local host है, local host slash digital duniya, and अभी जो हमारा, अभी हम लोग कुछ भी पोस्ट नहीं किए हैं, तो अभी नेक्स्ट आने वाले वीडियोस में मैं इसको किस तरह से यूज़ किया जाता है ये मैं आपको बताऊंगा। एंड यही पेज को आपको देखने के लिए local host, local host slash digital duniya, इसको हम लोग एंटर किए। ओहो, एक मिनट, वन सेकेंड, ये नहीं आ रहा है। अब हम लोग यहाँ पे देखो, ये, ये तो local host हो गया, इसको हम लोग क्रिएट करते हैं। आप यहाँ पे जितना चाहे उतना मतलब जो डेटाबेस है हम लोग बना सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आप कितना बना रहे हो। यहाँ पे आपको जो स्टोरेज का ऑप्शन दिया जाता है वो काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा लगा। एंड यहाँ से अगर आपको कोई अपना होम पेज देखना है तो आप यहाँ से सिंपल अपना होम देख सकते हैं। एंड यहाँ से आप डैशबोर्ड देख सकते हैं। यहाँ पे देखो ये ऊपर का जो आइकॉन है यहाँ पे विजिट साइट किया मैंने, देखो क्या आ रहा है, digital duniya, mind blown, a blog about philosophy, hello world, ये खुद जो है कि देता है। तो हम लोग इसमें और भी customizations proudly powered by WordPress ये खुद देता है। एंड आपको एक सैम्पल पेज बना के देता है, जो एक सैम्पल बिल्कुल सैम्पल रहता है। तो हम लोग इसको भी कस्टमाइजेशंस करेंगे और भी काफ़ी डिटेल में। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर डिस्क्रिप्शन लिख करके बताना। एंड इसी के साथ अगर आपको किसी से रिलेटेड टॉपिक्स चाहिए जो मेरे पास है, देखो व्हाट्सएप, देखो मेरा प्लेलिस्ट पे कौन-कौन सा है, मतलब सॉफ्टवेयर टूल्स इंस्टाग्राम के लिए, keyboard shortcuts and Google Chrome for beginners, YouTube crash course, YouTube का जो हम लोग लाइव में मतलब हाँ अपलोड वीडियो करते हैं। एंड वर्डप्रेस के लिए आपको यहाँ से नीचे लिंक दे दूंगा, आप यहाँ से इसको यूज़ कर सकते हैं। एंड कैनवा, जिसको भी कैनवा नहीं आता है, जो कंप्यूटर सीखना चाहते हो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। जिसको भी कंप्यूटर के बारे में नॉलेज नहीं है तो आप मुझसे लाइव जुड़ सकते हैं। इसी के साथ थैंक यू गाइस, तो इतना सपोर्ट कर रहे हो आप लोग।